सबसे पहले ये जानते हैं कि किसी जमीन का, किसी भूमि का आपके भाग्य से और आपके जीवन से क्या संबंध है। देखिए, मानव जीवन की अगर हम बात करें, किसी व्यक्ति के जीवन की बात करें, तो तीन चीजें बड़ी अहम होती हैं। कहते हैं ना, रोटी, कपड़ा और मकान। तो मानव जीवन में जो तीसरी सबसे अहम चीज है वो है आवास, यानी मकान। इसका अत्यधिक महत्व है। और आवास के निर्माण के लिए, मकान बनाने के लिए जमीन की या भूमि की आवश्यकता होती है। भूमि अलग-अलग तरह की होती है। दुनिया की सारी जमीन एक तरह की नहीं होती, सारी जमीनें अलग-अलग तरह की होती हैं और हर भूमि की अलग-अलग तरंगें होती हैं, हर जमीन की अलग-अलग तरंगें दिखाई देती हैं। जिस तरह की भूमि होती है उसमें रहने वाले व्यक्ति के भाग्य पर वैसा ही असर पड़ता है। अगर जमीन शुभ है तो रहने वाले व्यक्ति के जीवन में फायदे होते हैं और अगर जमीन अशुभ है तो रहने वाले व्यक्ति का भाग्य कमजोर होता है, खराब होता है। सही भूमि का चुनाव करके अगर हम उसका प्रयोग करें तो भाग्य और भी ज्यादा मजबूत बना पाएंगे। यानी जब हम मकान बनाते हैं, उस समय जमीन खरीदते हैं, तो सही जमीन का अगर हम चुनाव करें, सही जमीन ले लें और सही जमीन पर मकान बनाएं, तो उस मकान में रह करके हमारा भाग्य और भी ज्यादा प्रबल होगा, हमारा भाग्य और भी ज्यादा मजबूत हो पाएगा। अब जैसा कि आपको पहले भी बताया कि जमीनें अलग-अलग तरह की होती हैं, भूमि अलग-अलग तरह की होती है, तो जमीनें किस-किस तरह की होती हैं और इसका प्रभाव क्या होता है। देखिए, पहली जो जमीन होती है वो होती है समतल भूमि। समतल भूमि कैसी होती है? समतल भूमि हर तरफ से बराबर होती है, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, चारों दिशाओं से, हर दिशा से ये जमीन बराबर होती है, कहीं पर ऊंची नीची नहीं होती, बिल्कुल फ्लैट होती है। और ये भूमि, ये जमीन सर्वोत्तम भूमि है, सबसे ज्यादा अच्छी जमीन मानी जाती है। दूसरी जमीन होती है कूर्म पृष्ठभूमि। कूर्म माने होता है कछुआ और पृष्ठ माने होता है पीठ। जो जमीन कछुए की पीठ की तरह हो, यानी बीच में ऊंची हो और चारों तरफ से नीची हो, इसे कहते हैं कूर्म पृष्ठभूमि। कछुए के पीठ की तरह की भूमि होती है। ये भूमि भी उत्तम भूमि है, ये भूमि भी अच्छी जमीन है।
एक होती है गज पृष्ठभूमि। गज माने होता है हाथी और पृष्ठ माने पीठ। जो हाथी की पीठ की तरह की जमीन होती है, जो नैऋत्य कोण में यानी दक्षिण पश्चिम में या वायव्य कोण में यानी उत्तर पश्चिम दिशा में ऊंची होती है, उसे कहते हैं गज पृष्ठभूमि। वो हाथी के पीठ की तरह की भूमि मानी जाती है। ये भूमि भी उत्तम भूमि है, अच्छी जमीन है, इस पर मकान बनवा सकते हैं। एक जमीन होती है दैत्य भूमि, जो आग्नेय कोण में ऊंची होती है। आग्नेय कोण का मतलब होता है पूरब दक्षिण, दक्षिण पूर्व दिशा में जो जमीन ऊंची होती है उसे आग्नेय कोण की ऊंची जमीन कहते हैं। और ये अधम भूमि है, ये जमीन अच्छी नहीं होती। जो भूमि दक्षिण पूर्व दिशा में ऊंची हो या उत्तर दिशा में ऊंची हो वो दैत्य भूमि होती है और दैत्य भूमि को अच्छी भूमि नहीं मानते, ये अधम भूमि है, निगेटिव जमीन है। इसके बाद होती है नाग भूमि। नाग भूमि कैसी होती है? जैसे सांप होता है ना, ऐसे ऐसे जिग जैग करके चलता है, कहीं टेढ़ा कहीं सीधा। उसी तरह से जो नाग भूमि होती है वो कहीं लंबी होती है, कहीं समतल होती है, कहीं ऊंची होती है, कहीं नीची होती है। ये नाग भूमि है, ये भी अधम भूमि है, ये भी निगेटिव भूमि मानी जाती है। इसको भी बहुत अच्छी जमीन नहीं मानते, नाग भूमि को अच्छी जमीन नहीं कहते हैं। यानी इस पर भी मकान बनाना शुभ नहीं होता। तो जो दैत्य भूमि है और जो नाग भूमि है, अगर ऐसी जमीन है तो आप इस पर मकान बनाने की चेष्टा ना करें, इस पर मकान बनाने का प्रयास ना करें।